इसराइल ने हमास की पंडू भी को मार गिराया है जो की चुपके से इसराइल की उपर हमला करने आ रही थी जी है दोस्तो हमास का अब क्या प्लान है? हमास क्या करना चाहता है? किस तरीके से इसराइल की उपर हमला करना चाहता है? और हमेशा इस्राइल किस तरीके से हमास किस कोशिश को नाकाम कर रहा है आज खबरी दुनिया की रिपोर्ट में मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ नमस्कार दोस्तों मैं आविनब स्वागत करता हूँ आप सभी को हमारे चनल अभी का ग्यान में आएज जानते हैं अब दरसल बात क्या है पहले मैं आप सभी को बता देता हूँ देखिए हमास के पास काफी सारी आटमेटिक पंडूबिया है automatic पंडूबिया यानि कि क्या है ना ये remote control पंडूबिया है यानि कि जमीन से इन्हें कोई operate करता है और ये पानी के नीचे चलती रहती है और ये अपने साथ bombs वगेरा केड़ी करके लेती है और जो भी target होता है वहाँ पर hit करती है और अपने आप ही blast हो जाती है इन्हें suicidal submarines भी हम कहते हैं अब हमास ने क्या किया इनमें से एक automatic submarine को भीजी towards इसराइल ताकि ये इसराइल के किनारे जाकर वहाँ पर bombardment करे यानि कि bombs वगेरा फैके वहाँ पर पूरी तरीके से blast करे लेकिन ये जो बात है ये पता चल गई इसराइल को तो Israeli Defense Forces ने पूरी तरीके से उस submarine को तहसनेस कर दिया साइड पर या आप tweet पर देख सकते हो ये raw footage है अब वो चेक कर सकते हो अब आप सभी के मन में ये सवाल जरूर आता होगा कि देखिए हमने तो सिर्फ इतना ही सुना था कि हमास जो है ये जमीन पर operate करता है ये जमीन पर हमला करता है लेकिन ये पानी में कहां से आया तो क्या इनके पास कोई navy है क्या इनके पास 9 सेना है बिलकुल हमास के पास 9 सेना है अब ये वैसी 9 सेना नहीं है जो भारत के पास है या फिर US के पास है या फिर इस्राइल के पास है पर इनके पास 9 से ना है हमास जो है यह लगातार अपनी 9 से ना को expand करने की कोशिश कर रहा है हमास क्या कर रहा है यही जो automatic सब्मिरीन से जो GPS controlled सब्मिरीन से यह लगातार बना रहा है और यह अपने साथ लगबग 30 kg 30 kg explosives यह केरी करके ले सकती है इसी के साथ हमास क्या करने की कुशिश कर रहा है हमास बहुत सरे बच्चों को train कर रहा है बच्चे यानि कि जो 20 साल के बच्चे है 20 years of age 20 साल के बच्चों को train कर रहा है और इनको कहे रहा है कि तुम अपने साथ bombs वगेरा ले लो बोट में जाओ और इस्राइल के किनारे वहाँ पर जाकर हमला कर दो यानि कि इनको हम suicidal bomber भी कहते हैं इनका नाम इन्होंने क्या दिया है frogman commando तो बहुत सरे बच्चों को भी train यहाँ पर कर रहा है ताकि यह इस्राइल के उपर हमला कर दे अब ये बात तो हमें समयज में आ रही है कि हमास जो है ये frogman commando को train कर पाएगा इनके मन में कुछ ना कुछ यहाँ पर डाल रहा होगा ताकि ये suicidal bomber बन जा रहे हैं लेकिन इनके पास जो पंडू भी है ये पंडू भी कहां से आ रही है कौन इने provide कर रहा है देखिए हमेशा उंगली उठती है इरान के उपर कहा ये जाता है कि इरान जो है यही automatic पंडूबियों को भेजता है हमास इजिप्ट के जरिए side पर ही आप map पे देख सकते हो इरान क्या कर सकता है अपनी पंडूबियों को भेज सकता है कि इरान ये सब कर रहा है वरना हमास के पास ये सब पंडूबि कहां से आएगी अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि हमास पंडूबियों का इस्तमाल क्यों करेगा पंडूबियों का इस्तमाल करके हमास किस तरीके से इस्राइल को लुक्सान पहुचाने की कोशिश कर रहा है क्या सिर्फ आतंक मचाना ये इनका में मोटिव है नहीं, ऐसी बात नहीं है देखे, अगर मैं आपको इस्राइल के बारे में बताऊं नेचुराल ग्यास फिल्ड से, अगर मैं अब सभी को तमार नेचुराल ग्यास फिल्ड के बारे में बताऊ, ये 2013 से ऑपनेट करना शुरू हुआ था, सिर्फ एक ही तमार नेचुराल ग्यास फिल्ड से, इसराइल ने 2013 से लेकर अब तक, लगभग 1.75 बिलियन डॉलर का रेव अब समझ सकते हो, यह कितनी बड़ी मातरा है, तो हमास का प्लान क्या है, कि इन सब पंडूबियों को यह आपनी तरब से कर रहा है, यह किसी को भी नहीं पता है, पर इनकी मनसा यही है, इसलिए अगर आप लेविये थन में देखोगे या फिर तमार ग्यास फिल्ड में देख तो इसराइली नवी, यानि कि इसराइल की नौसेना हमेशा वहाँ पर उनकी सुरक्षा करती है, देखिए, अब इस पूरी घटना से यह तो ते हो चुका है, कि इसराइल अपनी तरब से अब युद नहीं रोकेगा, क्योंकि हमास अगर इस तरीके का सडियंतर रचेगा, इस तरीके से हमले करेगा, इसराइल की उबर तो इसराइल बिल्कुल नहीं रुकने वाला है, यह युद और भी बहुत दिनों तक आगे चलने वाला है, अगर हमास यहाँ पर चुप हो जाता, हमले नहीं करता तो इसराइल भी चुप हो जाता, लेकिन अगर हमास ऐसा तो ये युद बहुत दिनों तक अब चलने वाला है। अब ऐसे में मैं आप से भी की राय जानना चाहते हूं कि हमास ने जिस तरीके का सडी अंत्र रचा है। क्या इस समय पर हमास को ऐसा करना चाहिए था। आपकी जो भी राय है नीचे कमेंट सेक्षिन पर जरूर क्योंकि मैं ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो अब सभी के सामने लाते रहता हूं। अगर आपको कोई इंट्रेस्टिंग टापिक चाहिए नीचे कमेंट सेक्षिन पर जरूर बताएगा मैं उसके उपर जरूर एक वीडियो बनाऊंगा। मिलता हूं अगली वीडियो मे एक और इंट्रेस्टिंग टापिक के साथ फिलाल के लिए वीडियो में इतना ही देखने के लिए बहुत बहुत शुक्तिया है।